नमस्कार दोस्तों आप सभी का सुंदर्ला सोई चैनल में बहुत-बहुत स्वागत करती हूं आज हम बनाएंगे मैगी दोस्तों अगर आप मारे चैनल पे नए हैं तो प्ली चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल एकन का बटन दबाना बिलकुर न भूलें तो हमने गैस पे क प्याज और हरी मिर्च को अच्छे से हम तेल में भून लेंगे देखिए हमारा प्याज और मिर्च अच्छे से पक चुका है अब इसमें हम कटा हुआ टमाटर डाल देते हैं टमाटर को भी अच्छे से हम तेल में पका लेंगे स्वाद अनुसार नमक मिला लेते हैं टामाटर हमारे पक चुके हैं, अब इसमें हम थोड़ी से हल्दी डाल दिये हैं, थोड़ा सा सब्जी मसाला मिला लेते हैं, इस तरह से हम चला लेंगे, जिससे हमारे मसाले अच्छे से तेल में पक जाएं, अब हम पानी मिला देते हैं, पानी आप अपने अनुसार भी मिला सकते हैं, कम या ज्यादा, अगर आपको ग्रेवी वाली मैगी बनानी है तो आप पानी ज्यादा मिलाएं, अब पानी को हम गरम होने देते हैं, देखे, पानी में हमारे अच्छे से उबाल आ चुका है, अब इसमें हम मैगी को डाल देते हैं, और मैगी मसाले को भी डाल देते हैं, इस तरह से हम चला लेंगे, इसे हम पांच मिनट के लिए ढख के रख देंगे, जिससे हमारी मैगी बहुत जल्दी पक जाएगी, और देखे, पांच मिनट हो गए हमारी मैगी अच्छे से पक चुकी है, अब हम गैस को बंद कर देते हैं, अगर आप मैगी इस तरह से बनाएंगे तो यह बहुत ही खाने में टेस्टी है, अब थोड़ा सा हम धन्यन हरी मिला देते हैं, जिससे हमारी मैगी का टेस्ट और भी बढ़ जाएगा, धनिया को हम मिला लेते हैं, तो देखिए हमारी मैगी बन के रेदी हो गई है, यह खाने के लिए तियार है, तो आप लोग भी इस तरह से मैगी बनाएए और खाईए, एक बार इस तरह से बनाएंगे तो आप बार बार इसी तरह से बनाएंगे, यह खाने में बहुत ही तेस्टी है, दोस्तों अगर आपको मेरी रेश्पी अच्छी लगी हो, तो प्ली चैनल को सस्क्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों से सेर करें, कमेंट करके हमें जरूर बताएं मेरी रेश्पी कैसी लगी, अगली रेश्पी में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए, राधे अधेर